Hello guys, welcome to Cryptoverse. आज की वीडियो में हम बात करने वाले क्रिप्टो टैक्स और TDS के बारे में। जैसा कि आप सबको पता होगा कि फर्स्ट ऑफ जुलाई, जो कि इस मंथ की स्टार्टिंग है, उससे TDS कटना सारे इंडियन एक्सचेंजेस पे स्टार्ट हो गया है। तो बहुत सारे सब्सक्राइबर्स का मुझे रिक्वेस्ट आता था कि इसके बारे में डिस्कस करने, तो आज हमने डेडिकेटली इसके लिए एक वीडियो बनाया है। तो अगर आपको TDS के बारे में जानने में इंटरेस्ट हो या आपको क्लियर नहीं हो कि TDS कैसे कटेगा क्रिप्टो में, तो इस वीडियो के एंड तक जरूर बने रहे। और इस वीडियो के एंड तक हमें पूरी उम्मीद है कि आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे और आप यहाँ से अच्छे से TDS के बारे में जान कर जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करने वाले हैं, ये वीडियो जो है वो स्पॉन्सर है EPNS की ओर से। तो EPNS एक प्रोटोकॉल है जो कि स्टैंड्स करता है ETHEREUM PUSH NOTIFICATION SERVICE के लिए। ये एक ऐसा प्रोटोकॉल है जिससे आपको कोई भी स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट, डिसेंट्रलाइज एप्लीकेशन या कोई भी वेब थ्री की एक्टिविटी के लिए नोटिफिकेशन आपको मिल सकता है। और इसमें सबसे अच्छी बात है कि आपको कोई भी ऐसे स्पैमिंग नोटिफिकेशन नहीं मिलेंगे, आपको सिर्फ उनके लिए नोटिफिकेशन मिलेंगे जिसके लिए आप ऑप्ट करते हो। और साथ ही साथ ये आपको नोटिफिकेशन के लिए रिवॉर्ड भी करता है। तो बेसिकली अगर शॉर्ट में बात करें तो EPNS हमें एक नोटिफिकेशन टूल प्रोवाइड करता है वो भी, और साथ में हमें इंसेंटिवाइज भी करता है। अगर आपको EPNS use करना हो तो आप उसके लिए जो सबसे इजी वे है Chrome Extension को यूज कर सकते हो। उसके लिए आपको अपने वॉलेट को कनेक्ट करना होगा EPNS से और app dot E P N S dot I O पर जाकर आप अपने चैनल्स को चूज कर सकते हो जिसके लिए आपको नोटिफिकेशन चाहिए। और EPNS का Chrome Extension कुछ ऐसा दिखता है जो आप क्रोम के वेब, क्रोम के वेब मार्केट में जाकर उसे इंस्टॉल कर सकते हो। तो चलिए ये वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि इंट्रोडक्शन, सबसे पहले TDS क्या होता है उसके बारे में जानते हैं। तो कि जैसा आप सबको पता होगा कि जुलाई से TDS कटना स्टार्ट हो गया है, जो कि वन परसेंट TDS है। और साथ ही साथ जो नया लॉ आया था, नया फाइनेंस लॉ, उसमें बताया गया था कि थर्टी परसेंट टैक्स कटेगा हर क्रिप्टो के ट्रांजेक्शन्स पे। अब देखते हैं इसमें जो थर्टी परसेंट टैक्सेशन है उसमें ही ये इंक्लूड नहीं है। बहुत लोगों का सवाल था कि क्या ये TDS जो है वो थर्टी परसेंट टैक्सेशन में इंक्लूड है, तो वो है नहीं। TDS जो है वो एक परसेंट अलग कटेगा। चलिए जैसे मान लेते हैं आपने हंड्रेड रुपीज का ट्रांजेक्शन किया तो उसमें जो भी टैक्स है वो तो अलग कटेगा, साथ में आपको उसका वन परसेंट TDS जो एक रुपये होता है वो आपको एक्सचेंज के थ्रू आपको कट हो जाएगा। तो TDS जो है वो अभी के लिए बात करें तो एक्सचेंजेस हमारे TDS को कट करेंगे और हमारे बिहाफ पे एक्सचेंजेस वो इनकम टैक्स को पे करेंगे TDS। तो TDS को सेटल करना या उसको पे करना वो हमें टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, वो सब हमारे क्रिप्टो एक्सचेंज का ध्यान रखेंगे।
और साथ में ही क्रिप्टो एक्सचेंज जो है वो जैसा मैंने बताया वो ऑलरेडी इंटीग्रेटेड है। अभी अभी आप कोई भी ट्रांजेक्शन करके देखोगे तो कुछ भी अगर आप सेल करने जाओगे तो आपको वन परसेंट टीडीएस कटेगा और वो उसमें इंक्लूडेड आपको दिखाएगा। इसको मैं वीडियो के एंड में आपको लाइव डेमो में दिखाऊंगा कि वजीरेक्स पे कि हम कैसे टीडीएस कोई भी ट्रांजेक्शन कर रहे हैं तो कैसे टीडीएस हमारा कट रहा है। और साथ ही साथ स्टार्टिंग में जब ये लॉ आया था वन परसेंट टीडीएस का, तो ऑलमोस्ट जितने भी क्रिप्टो एक्सचेंज थे वो इस डिसीजन से खुश नहीं थे, उसमें डाउटफुल थे कि हम ये एक्सेप्ट करें कि नहीं करें। बट एट द एंड उनका फाइनल डिसीजन क्या था, एक्सेप्टेंस, बिकॉज गवर्नमेंट ने और कोई ऑप्शन उन्हें दिया ही नहीं। तो इससे क्या होता है कि अगर टीडीएस हम इम्प्लीमेंट करते हैं, गवर्नमेंट इम्प्लीमेंट कर रही है, तो उससे जो भी इन्वेस्टर्स होंगे या ट्रेडर्स होंगे उनके जो भी ट्रेड्स हो रहे हैं उसकी एक ट्रांसपेरेंसी और क्लैरिटी आएगी। मतलब जो भी ट्रेड हो रहे हैं उसके एक क्लैरिटी रहेगी, उसमें कुछ ब्लैक मनी जैसा नहीं आएगा, सब ट्रैक होगा और सब पे टैक्स दिया जाएगा इंडियन गवर्नमेंट को। तो अब थोड़ा टीडीएस के बारे में और अच्छे से जानते हैं, ये बेसिकली टीडीएस होता क्या है। टीडीएस का फुल फॉर्म होता है टैक्स डिडक्टेड एट सोर्स। इसका मतलब हम जहां पे भी ट्रांजेक्शन कर रहे हैं सोर्स पे ही हमारा टैक्स डिडक्ट हो जाएगा। तो टीडीएस को जो वर्चुअल डिजिटल एसेट है जिसके अंदर क्रिप्टो भी आता है, उसको इंट्रोड्यूस किया गया था फाइनेंस बिल 2022 में, जो इस ईयर लॉन्च हुआ था। हमारे फाइनेंस मिनिस्टर ने उसको रीड किया था, उस उसमें इंट्रोड्यूस किया गया था सेक्शन 194 एस में। और उसमें बताया गया था कि जब भी हम एक क्रिप्टो, कोई भी क्रिप्टो को सेल करते हैं एक एक्सचेंज पे, तो उसमें से वन परसेंट जो उसका टोटल अमाउंट का टीडीएस है वो कटेगा एज अ ट्रांजेक्शन चार्ज, और वो गवर्नमेंट को पे किया जाएगा। और आगे हम इस वीडियो में ये भी बात करते हैं कि क्या टीडीएस को हम रिटर्न ले सकते हैं अपने आईटीआर में, और क्या टीडीएस कुछ सर्टेन अमाउंट तक ही अगर हम ट्रांजेक्शन करते हैं तो क्या टीडीएस नहीं कटेगा, तो उसके बारे में हम इस वीडियो के एंड में बात करेंगे। अब हम बात करते हैं कि टीडीएस जो है वन परसेंट वो कौन, हु विल डिडक्ट, कौन हमारा टीडीएस लेगा। अब अकॉर्डिंग टू सीबीडीटी, ये एक सीबीडीटी एक ऑर्गेनाइजेशन है जो टैक्सेस का सब रेगुलेशंस करती है। तो जो भी टैक्स अमाउंट डिडक्ट होगा वो हमारे से एक्सचेंज लेगी एज अ यूजर। मैं अगर एक क्रिप्टो इन्वेस्टर या ट्रेडर हूँ तो हमसे एक्सचेंज चार्ज करेगी वन परसेंट टीडीएस, और जैसा कि मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि वो वन परसेंट टीडीएस है वो गवर्नमेंट के पास जाएगा। अगर हम अदर वे में बात करें तो कोई भी इन्वेस्टर जो होगा वो क्रिप्टो एक्सचेंज से क्रिप्टो बाय या सेल करेगा और उसको कुछ नहीं करना है। बेसिकली अगर जैसा मैंने आपको बताया, जो मैं आपको लाइव डेमो में भी बताऊंगा कि आपको इसमें अलग से जैसे हम टैक्सेस भरते हैं अपने इनकम टैक्स पे या और दूसरे टैक्सेस हम भरते हैं, वैसे हमें ये टीडीएस को अलग से नहीं भरना है। जो क्रिप्टो एक्सचेंजेस होंगे उन्होंने उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी ली है और वो जहाँ पे भी टीडीएस एप्लीकेबल होगा वो हमारे ट्रांजेक्शन में ऑलरेडी कट कर लेंगे।
और गाइस इसमें एक सबसे इंपॉर्टेंट बात जो सब मिस करते हैं कि ये जो TDS कट होगा वो फाइनल सेल अमाउंट पे होगा, ना कि प्रॉफिट्स पे। जैसे स्टॉक्स में और भी दूसरी चीजों में होता है कि जो प्रॉफिट होगा उसके ऊपर टैक्स लगेगा, बट क्रिप्टो में ऐसा नहीं है। क्रिप्टो में अगर आप लॉस कर रहे हो या प्रॉफिट गेन कर रहे हो, कुछ भी करो, आपको टैक्स तो वन परसेंट TDS आपको देना ही है। अच्छा, ये आप ग्राफ से क्लियरली देख सकते हो। अगर लेफ्ट साइड में प्रॉफिट का ग्राफ और राइट साइड में लॉस का, अगर हमें प्रॉफिट हुआ है तो भी हमने उस अपने टोटल सेल अमाउंट पे वन परसेंट TDS दिया है, और हमने लॉस हुआ है तो भी हमें अपने टोटल अमाउंट पे वन परसेंट TDS दिया है। तो गाइस ये बात ध्यान में रखना कि इसमें मैं बार बार टर्म यूज कर रहा हूँ टोटल अमाउंट, ना कि प्रॉफिट ना लॉस। ऐसा नहीं है कि आपको लॉस हुआ है तो आपको TDS पे नहीं करना है, या आपको प्रॉफिट हुआ है तो सिर्फ प्रॉफिट वाले अमाउंट पे TDS पे करना है, आपको टोटल सेल अमाउंट पे TDS पे करना है, और वो कुछ मायने नहीं रखता आपका प्रॉफिट हुआ है या लॉस हुआ है। अब TDS, TDS जो है वो कैसे डिडक्ट होगा, किस ट्रांजेक्शन पे कितना डिडक्ट होगा, ये सब जानते हैं। तो बेसिकली अगर हम डे टू डे ट्रेडिंग में बात करें क्रिप्टो एक्सचेंजेस में, ट्रेडिंग जो होती है या कुछ भी ट्रांजेक्शन होते हैं वो दो तरीके से होते हैं। या तो हम अगर चलो मैं वजीरेक्स की बात करता हूँ, मैं हम क्या करते हैं कि अपने बैंक अकाउंट से आईएनआर से कोई भी क्रिप्टो परचेस करते हैं, या तो सेकंड ऑप्शन क्या होता है कि हम पी टू पी मोड से ट्रांजेक्ट करते हैं। तो ये दोनों मोड में आपको ट्रांजेक्शन पे TDS कटने वाला है, और वो भी कैसे TDS नहीं कटेगा और कैसे TDS को हम सेव कर सकते हैं उसके बारे में बात करें। तो जैसा कि सबसे पहले एक एग्जांपल लेते हैं कि अगर आपने कोई भी फॉर एग्जांपल आईएनआर से एक कॉइन लिया, आ, उसको आ, वो कॉइन हंड्रेड आईएनआर का था, एक पर्सन से आपने लिया, हम पी टू पी की बात कर रहे हैं अभी, देन वो जो कॉइन कॉइन सेलर होगा उसको 99 आईएनआर मिलेगा, जिसमें वन परसेंट TDS डिडक्ट होगा, और एक्चुअल जबकि उसकी सेलिंग प्राइस हंड्रेड है, बट जैसा कि हमने बताया कि अगर हम सेल करेंगे तो हमें वन परसेंट TDS देना है, लेकिन अगर हम बाय करते हैं तो हमें कोई TDS नहीं देना है। तो इसका मतलब क्या हुआ, जो बायर होगा उसको हंड्रेड आईएनआर ही देना है, उसको वन जीरो वन आईएनआर नहीं देना है, क्योंकि बाय पे कोई TDS नहीं है अगर हम वॉलेट पे मतलब कोई भी एक्सचेंज की बात करें। बट अगर जब हम सेल करते हैं तो उसमें हमें वन परसेंट TDS देना है, तो जो सेलर होगा उसको नाइन्टी नाइन आईएनआर ही जाएगा। अब सेकंड सिनेरियो की बात करें तो अगर हम पी टू पी मोड से अगर हम फॉर एग्जांपल एक बीटीसी को ट्रांजेक्ट कर रहे हैं in exchange for ten ten Ethereum, तो जो बीटीसी सेलर होगा उसको टेन इथेरियम मिलेगा, बट उसको पे करना one point zero one BTC। क्यों? क्योंकि इसमें वन परसेंट TDS एडेड है। और जो बीटीसी बायर होगा उसको मिलेगा पॉइंट नाइन नाइन बीटीसी, क्योंकि उसके ये इनकम में भी वन परसेंट TDS कटेगा। तो इन दोनों में बेसिक डिफरेंस क्या आता है उसके बारे में बात करते हैं। अगर हम कोई एक्सचेंज से परचेस कर रहे हैं तो हमें कोई TDS उसमें नहीं कटेगा, बट अगर हम सेल कर रहे हैं तो TDS कटेगा। लेकिन पी टू पी मोड में क्या है, अगर आप कोई भी पेयर में ट्रेड कर रहे हो और उसमें आईएनआर पेयर नहीं है, जैसे अभी हमने एग्जांपल देखा बीटीसी और Ethereum pair, BTC slash ETH pair का, तो इसमें अगर आप बाय कर रहे हो या सेल कर रहे हो दोनों में आपको वन परसेंट TDS कटा।
और साथ ही में अगर हम आईएनआर पेयर यूज करते हैं तो इसमें हमारा टीडीएस नहीं कटता है। ये एक बहुत अच्छी एडवांटेज है। अगर हम आईएनआर पेयर को यूज करते हैं जो इंडियन एक्सचेंजेस पे इजिली अवेलेबल होती है ऑलमोस्ट सारे कॉइन्स पे, तो हम उससे टीडीएस से बच सकते हैं। अभी हम बात करते हैं क्या वन परसेंट टीडीएस जो है वो मैंडेटरी है, क्या वो देना जरूरी है? हाँ, वन परसेंट टीडीएस जो है वो जरूरी है और हमें as a citizen of India में ट्राई करना है कि हम उसको अवॉइड नहीं करें, मतलब कोई बैड मीन्स से हम अवॉइड ना करें। और जैसा कि सीबीडीटी ने बताया था, central board of direct taxes से, कि जो एक्सचेंज होगा वो डायरेक्टली वन परसेंट टीडीएस डिडक्ट करेगा। तो इसमें ऐसा कोई ऑप्शन ही नहीं है कि आप अभी ओरिजिनल पेमेंट कर रहे हो और फिर आपको बाद में वन परसेंट टीडीएस पे करना है इनकम टैक्स में। तो इसके लिए जो एक्सचेंज है, जब भी आप ट्रांजेक्शन करोगे वो डायरेक्टली वन परसेंट टीडीएस डिडक्ट कर लेगा। और अगर आपको टीडीएस रिटर्न चाहिए तो आप अपने आईटीआर फिल करते समय वन परसेंट टीडीएस को क्लेम कर सकते हो, उसका रिफंड। और उसको रिफंड करने के लिए भी आ, आपका जो पूरे साल का इनकम टैक्स होता है वो आपके टीडीएस आपने जितना पे किया उससे कम होना चाहिए, तो आप उसको रिफंड कर सकते हो। तो आपको पता चल गया होगा कि टीडीएस मैंडेटरी है एंड उसको हम कैसे भी अवॉइड नहीं कर सकते, उसको हम रिफंड ले सकते हैं बट वो भी कुछ कंडीशंस के अंदर। अभी हम बात करते हैं कि क्या कुछ अमाउंट, जो मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बताया था कि कुछ अमाउंट है जिसके ऊपर टीडीएस लगेगा या कुछ ऐसा थ्रेशोल्ड वैल्यू है, तो हाँ, इसमें गाइस दो पॉइंट को डिस्कस करते हैं। पहला कि टीडीएस आपका नहीं कटेगा, एक है फिफ्टी थाउजेंड की लिमिट है। अगर आप पूरे फाइनेंशियल ईयर में फिफ्टी थाउजेंड जितना आप ट्रांजेक्शन करते हो और उसमें आपका टीडीएस नहीं कटेगा। कब नहीं कटेगा? अगर आपकी जो टोटल इनकम है वो अंडर है profit and gains of business और प्रोफेशन, और अगर आपकी टोटल जो इनकम है वो इसके इस कैटेगरी के अंदर आती है, और इस कैटेगरी के अंदर भी दो पार्ट्स है। अगर आप बिजनेस कर रहे हो तो आपकी जो इनकम है वो वन करोड़ से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, और अगर आप कोई प्रोफेशन में हो तो आपकी इनकम नेटवर्थ जो है फिफ्टी लाख से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। अगर आप ये दो पॉइंट्स को सेटिस्फाई करते हो, पहला था कि आप इस ग्रुप के अंदर आते हो profit and gains of business और प्रोफेशन, और इसमें भी आप वो लिमिट को क्रॉस नहीं करते हो। अगर आप बिजनेस कर रहे हो तो वन करोड़ की लिमिट है, और अगर आप कोई प्रोफेशन में हो तो उसमें फिफ्टी लाख की लिमिट है। अगर आप इसको एक्सीड नहीं करते हो तो आपके पास फिफ्टी थाउजेंड तक का लिमिट है। अगर आप फिफ्टी थाउजेंड तक का ट्रांजेक्शन इन फाइनेंशियल ईयर करते हो तो आपको टीडीएस नहीं कटेगा। अगर और उसके सामने बात करें, अगर आप इस कैटेगरी में नहीं आते हो तो सेकंड कैटेगरी जो हो गई उसमें आपको टेन थाउजेंड की लिमिट मिलती है और टेन थाउजेंड तक आपका टीडीएस नहीं कटेगा और उसके आगे फिर आपको टीडीएस पे करना है। तो गाइज ये था कि टीडीएस के बारे में कि जो मैंने लिमिट्स बताई आपको। अब लास्ट टॉपिक बात करते हैं डेमो के पहले कि आपको ये जो टीडीएस है वो कैसे इम्पेक्ट करेगा।
तो TDS इम्पैक्ट आपको ऐसे करेगा कि TDS आपको हर ट्रेड में देना है, जैसा हमने डिस्कस किया। फर्स्ट था कि अगर हम सेल कर रहे हैं तो हमें वन परसेंट TDS कट होगा, अगर एक एक्सचेंज से हम बाय कर रहे हैं तो हमें वन परसेंट TDS नहीं कट होगा। बट जब हम पी टू पी ट्रेडिंग कर रहे हैं और उसमें हम INR का पेयर यूज नहीं कर रहे तो हमें TDS कटेगा। तो इस पे कुछ लोगों के अपने व्यूज है, जैसे एक जैप पे आपने सुना होगा, वहाँ पे वहाँ से एक शेखर है, उन्होंने व्यू दिया अपना कि ये TDS के इम्प्लीमेंटेशन से क्या होगा कि जो जो भी ट्रांजैक्शंस की वॉल्यूम है वो धीरे धीरे कम होगी। क्यों कम होगी? क्योंकि लोगों को जितने ज़्यादा टैक्सेस से बाउंड करेंगे उतने ज़्यादा लोग अपने आप को बाउंड करते हैं यूज़ करने से, क्योंकि उनको टैक्स वन परसेंट TDS को बचाने के लिए लोग कम से कम ट्रांजेक्शन करेंगे। तो वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि ट्रांजेक्शन इसके कारण कम हो सकते हैं, इसके कारण नेट वॉल्यूम कम हो सकता है। तो ये कुछ रीजंस है जिसकी वजह से TDS की वजह से हमारा ट्रांजेक्शन्स और नेट वॉल्यूम अफेक्ट कर सकता है। चलिए तो अब हम देखते हैं कि TDS एक, जैसा मैंने बताया था वजीरेक्स एक्सचेंज पे हम एक कॉइन को सेल करके देखते हैं क्या वहाँ पे TDS कट रहा है और कैसे कट रहा है। हाँ तो गाइस जैसा मैंने आपको बोला था अभी हम लाइव डेमो देखते हैं। मैं ये वजीरेक्स के होम पेज में हूँ, इसमें मेरी अकाउंट लॉगिन है। चलिए तो मैं एक वजीरेक्स टोकन को यहाँ पे सेल करने की ट्राई करता हूँ। मैं यहाँ पे जाऊँगा वजीरेक्स INR पेयर पे, क्योंकि मुझे अपने बैंक में चाहिए तो मैं इसको INR पेयर में सेल कर रहा हूँ। चलिए मैं मार्केट प्राइस में इसको सेल करता हूँ आपको सिर्फ डेमो दिखाने के लिए। एक मैं वन वजीरेक्स को ही सेल करता हूँ। हाँ तो अभी हम इसको सेल कर रहे हैं। तो सेल करने के टाइम आप देख सकते हो गाइस, यहाँ पे पहले ये नहीं आता था टोटल आफ्टर TDS वन परसेंट। जो इनका मेकर टेकर फी है वो तो सेम है ही, साथ में यहाँ TDS आप देख सकते हो वन परसेंट आ गया है। और यहाँ पे एक और मैसेज है इंक्लूसिव टैक्स, क्योंकि इसमें टैक्स इंक्लूडेड है। तो आप यहाँ जैसे देख सकते हो कि TDS आपको पहले आपको सेलिंग अमाउंट है seventeen point seven zero, but TDS कटने के बाद आपको मिल रहा है 17.52। तो इससे आपको क्लियर हो गया होगा कि जो भी आपका TDS कटेगा वो आपके जो भी टोटल अमाउंट है उस पर कटेगा। इसमें ये लोग कुछ मेंटेन नहीं कर रहे कि आपका इसमें प्रॉफिट कितना है या लॉस कितना है। जो भी आपका TDS कटने वाला है वो सेल प्राइस पे कटेगा और उसको जो भी ये क्रिप्टो एक्सचेंज है जो वजीरेक्स वो उसको टेक केयर कर रहा है, इसके लिए हमें अलग से कुछ नहीं करना है। तो आई होप गाइज आपको ये पॉइंट क्लियर होगा। सो गाइज आपने अभी लाइव डेमो में देखा कि कैसे क्रिप्टो एक्सचेंज ये TDS का कट कर रहा है हमारे जब भी हम कुछ सेल कर रहे हैं। तो मैंने आपको वजीरेक्स कॉइन को वजीरेक्स प्लेटफॉर्म पे सेल करके सेल करते समय दिखाया।
तो आपको अभी क्लियर होगा कि TDS कैसे कटेगा और क्या-क्या उसके मेजर्स है और हमें ध्यान रखने हैं और हम TDS को किस पॉइंट ऑफ टाइम पे हम अवॉइड कर सकते हैं। अवॉइड नहीं हुआ, बेसिकली हम अगर कुछ सर्टेन कंडीशंस के अंदर रहते हैं तो हमें TDS नहीं पे करना है या कुछ कम पे करना है। तो गाइज ये था आज के वीडियो के लिए। अगर आपको इस वीडियो से TDS के बारे में जो भी आपके डाउट्स थे वो क्लियर हुए होंगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। साथ ही साथ अगर आप क्रिप्टो कम्युनिटी से एक्टिव रहना चाहते हो तो हमारे इंस्टाग्राम हैंडल को जरूर फॉलो करें, हमने डिस्क्रिप्शन में सारे लिंक्स दे रखे हैं। और साथ ही साथ हम टेलीग्राम में जल्दी कुछ नए Content के साथ आने वाले, तो हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन जरूर कर लें। और इसी के साथ गाइस आगे के वीडियो में मिलते हैं। Till then keep learning.